नमस्कार दोस्तों, हम सीख रहे हैं 2DAnimation और 2DAnimation में मैं आपको बता रहे थे Animate CC के बारे में। तो दोस्तों मैंने पीछे के वीडियो में आपको दिखा चुका हूँ इस कैरेक्टर को हमने कैसे क्रिएट किए हैं और इसके लिप्स को भी दिखाया था और EyeBlink को भी दिखा चुका हूँ। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आज की इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा ये जो कैरेक्टर चल रहा है इस टाइप का जो एनिमेशन होता है उसको कैसे क्रिएट करते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैंने पीछे के वीडियो में आपको सभी तरह के जो हम कैसे क्रिएट किए हैं वो आपको दिखाए थे और हम चलिए आगे बढ़ते हैं और कुछ एनिमेशन की तरफ हम वीडियो बनाते हैं। तो हम पहला जो स्टेप है इसको हम Walking करके दिखाता हूँ आज की इस वीडियो में। तो हम इसके अंदर जाते हैं। यहाँ पे क्या है दोस्तों कि सभी टाइप के यहाँ पे लेयर बना हुआ है, हर किसी का अलग-अलग लेयर हमने क्रिएट करके दिखाए थे कि कैसे हम क्रिएट करते हैं। मैं इसको यहाँ पे रखता हूँ और इसको मैं छोटा कर लेता हूँ। तो ये कैरेक्टर है, तो इसको हम फर्स्ट जो स्टेप होता है उसको हम क्रिएट करते हैं। तो फर्स्ट स्टेप हमारा किस टाइप से क्रिएट होता है, अब मैं इसको थोड़ा सा रोटेट कर लेता हूँ, इसको मैं थोड़ा सा आगे की ओर कर लेता हूँ और ये हाथ हमारा अभी मैं इसको यहाँ पे ऑफ करता हूँ और इस हाथ को मैं साइड कर लेता हूँ। इसको मैं थोड़ा सा यहाँ पे रखते हैं और इसको यहाँ पे रख दिए। इस टाइप से हमारा जो है पहला स्टेप जो है तैयार हो गया है। हम क्या करते हैं, इसको एनिमेशन करेंगे 30 फ्रेम तक। कोई भी कैरेक्टर को Walking कराते हैं तो उसको हम सिर्फ एक स्टेप को क्रिएट करते हैं और उसको हम लूप में चलाते हैं। तो हम इसको क्या करते हैं, 30 फ्रेम तक एनिमेशन करेंगे इसको। यहाँ से मैं क्या करता हूँ, इसको थोड़ा सा और इस तरफ कर लेता हूँ। ये हमारा 30 फ्रेम है। 30 फ्रेम तक हम क्या करते हैं, इसको F6 press करते हैं यहाँ से एक। तो जब लास्ट फ्रेम और स्टार्ट फ्रेम दोनों को हम सेम रखते हैं और एक बीच में हम जो है एक फ्रेम क्रिएट करेंगे। यहाँ से मैं एक जो है फ्रेम क्रिएट किया हूँ। अब इस पे क्या है, जब ये पैर आगे पीछे है तो इसको हम आगे करेंगे और जो पैर आगे है उसको पीछे करेंगे और इसी टाइप से इसके हाथ को भी हम करेंगे, जो आगे होगा उसको पीछे और जो पीछे होगा उसको आगे। तो हम क्या करते हैं, पहले मैं इसको यहाँ से ऑफ करता हूँ और ये जो हाथ है इस हाथ को मैं सेलेक्ट किया और यहाँ से मैं वायर फ्रेम कर देता हूँ और इसको मैं क्या करता हूँ, इसका पॉइंटर है यहाँ पे सेट करते हैं और इसको मैं कर देता हूँ आगे इस टाइप से यहाँ पर, और इस हाथ को मैं पीछे की ओर करता हूँ और इसी टाइप से इसके पैर को भी हम करेंगे। इसको मैं करता हूँ पीछे और इसको मैं करता हूँ आगे, इस टाइप से। इस टाइप से आप देख सकते हैं हो गया है। अब मैं इसमें क्या करता हूँ, यहाँ से राइट बटन क्लिक करते हैं और क्लासिक ट्विन लगा देता हूँ। आप चला के दिखाता हूँ, देखिए इस टाइप से हो गया। तो मैं एक जो है यहाँ पे बीच में एक फ्रेम क्रिएट करता हूँ और यहाँ पे भी एक एफ सिक्स करके फ्रेम क्रिएट कर लिए यहाँ पे। अब यहाँ पे क्या करना है, इसमें थोड़ा सा जो पीछे की ओर पैर है तो यहाँ से पैर उठना चाहिए। तो मैं क्या करता हूँ, इसको थोड़ा सा और स्टेप करता हूँ और इसको मैं रोटेट कर देता हूँ इस टाइप से। और यहाँ से वायर फ्रेम करते हैं और फिर मैं आगे वाले फ्रेम पे जाता हूँ। यहाँ पर, यहाँ पे मैं इस पैर को आगे की ओर करता हूँ, इसको मैं यहाँ पे कर दिए। अब मैं यहाँ से वायर फ्रेम हटाता हूँ और अभी देखते हैं इस टाइप से हो गया है। अब मैं क्या करता हूँ, जो फर्स्ट फ्रेम है उस पर मैं थोड़ा सा इसको कैरेक्टर को नीचे की ओर मूव करता हूँ और यहाँ पर भी और एक यहाँ पर भी। और अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ से वापस जाते हैं। वापस आने के बाद हमारा 30 फ्रेम तक क्रिएट किए हैं। अब देखते हैं, कंट्रोल इंटर प्रेस करते हैं तो आप देख सकते हैं दोस्तों इस टाइप से हमारा जो है इसमें एनिमेशन आ गया है। तो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे इसमें हम कैसे बोन Tool लगा के और उस पर हम Walking करके दिखाएंगे। तो ये था दोस्तों कोई भी वीडियो को हम Walking कैसे कराते हैं। आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अगर दोस्तों मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे मैं कोई भी आगे वीडियो लेकर आऊँ तो उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए thank you.